हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल उत्राखन जी के वेरीजी ट्रिक्स में तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि कल उत्राखन कैबिनेट की बैठक हुई थी जिसमें बहुत महत्तपूर्ण फैसले लिए गए आगामी एक्जाम्स को लेक यह अभी तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता है जिन भरती परिक्षयाओं पर मुख्यत बात या सवाल उठे हुए थे वीडियो भरती परिक्षया इसके अलावा दोस्तों आपका जो वंद्रोगा की भरती परिक्षया हुई थी और कनिस साय की जो भरती परिक्षया हुई थी इन भरती परिक्षाओं के बारे में अभी या फिर जो और भरती परिक्षाओं यूके ट्रप्लसी ने कराई थी इसमें अभी तक कोई भी मामला सामने नहीं आया दोस्तों क्योंकि जांच चल रही है जांच के बाद ही वीडियो भरती मामले का जो अंतिम फैसला होगा उसके पारे में हमें पता लगेगा लेकिन इससे पहले जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि यूके ट्रप्लसी के जितने भी एक्जामेरिशन होने थे दोस्तों लगबग लगग साथ हजार पदूं पर वह सारे एक्जाम आपके यूके पीसी करवाएगा यानिकि उत्राकन ल यह ऐसी भरती हैं थी दोस्तों जो कि यूके ट्रप्लसी के दोरा इनके एक्जाम्स कराए गए थे लेकिन इनमें फाइनली रिजल्ट घोसीत नहीं किया गया था इस कारण दोस्तों यह जो एक्जाम्स से आपके इनको कैंसिल कर दिया गया है जिसमें है वाहन चालक भरती वह रिक्षा दोस्तो जो कि 13 जुन को आई जी तुई थी दूसरी है जो करमसाल आनुदेशक की जो वेकेंसी थी इस्टर्टर वाली वो 177 पद अपर 13 जुन को इसकी भी परिक्षा होई थी ये भी रद्ध कर दी गई है मतश्य निरिक्षक भरती इसकी परिक्षिया भी 13 जुन को वी थी ये भरती भी निरस्त कर दी गई है मुख्य आरक्षी पुलीस दूर संचार विभाग के अंतर के दोस्तों जो 31 जुलाई को आप एकजाम बेपर हो था ये भरती परकिरिया भी निरस्त कर दी गई है और rankers भरती परिक्षया जो की उत्राखन पुलिस में जो प्रमोशन को लेकर के head constable के जो परकिरिया थी rankers वाली उसको भी cancel कर दिया गया है और इन भरती परिक्षयाओं का आयुजन भी दोस्तों अब UK PSC यान के उत्राखन परिक्षयाओं को बता दिया जाएगा इसके बारे में भी कोई अपडेट नहीं है कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा खाला कि इस एक्जाम में अभी तक दांदली की कोई बात सामने नहीं आई है दूसरा है उत्राखन फॉर्ष्टर यानि की वंद्रों का एक्जाम पेप हैं और आई थिंग दोस्तों इनमें अभी तक किस प्रकार का कोई भी करप्सन का मामला सामने नहीं आया है इसलिए इनकी साथ ज्वाइनिंग भी हो जाएगी बांकि ये जो भरती प्रकिरिया है इसमें क्या होगा इसके बारे में तो मैं आगे पता लएगा जान्स रिपोर जिसमें अभी तक कोई भी प्रकिरिया प्रारंब नहीं हुई है जैसे कि उत्राखंड ऐसा ही भरती हो गया उत्राखंड पटवारी लेक पाल की भरती हो गया उत्राखंड में फॉरेस्ट गार्ड की जो भरती नई वैकेंसी आय थी तो उनका यह कहना है कि इन पदूंपर दुबारा से फॉर्म निकाले जाएंगे और दुबारा से इन पर फॉर्म भरवाय जाएगा और जिन अभ्यरतियों ने पहले फॉर्म भरे हुए थे उनको बिना सुलक के ये फॉर्म भरने दिया जाएगा तो आप इस मामले में अभी देखना पड़ेगा क्योंकि आज तक ज तो दोस्तों आप लोग भी जरूर अपनी राही दीजिएगा कि UKCCC से सारे एक्जाम सठाकर UKPSC को दे दिये गए हैं क्या UKPSC पूल नपार दर्शिता है सुचिता के साथ में ये एक्जाम करा सकता है क्योंकि कहीं ना कहीं UKPSC का अभी तक जो स्ट्रक्चर है वो इस परिक्षा करा पाए ठीक है लेकिन फिर भी यहाँ पर एक बड़ी जिम्मेदारी UKPSC को दी गी है बाकि देखे वहां चालक भरती कर्मसाला अनुजिसक भरती मुख्या रिक्षे पुलिस दुरसंचार भरती मतस्चिन निक्षक भरती और रैंकर्स भरती परिक्षा ये आप और दूसरा है दोस्तों पटवारी लेकफाल भरती 513 पदों के लिए इसमें ऑनलाइन आविदन निकाले गए थे और 1,43,000 ने इसमें आविदन किया था ठीक है और इसकी परिक्षा भी नॉवंबर में होनी थी लेकिन अभी दोस्तों ये सारे एक्जाम आपके UKPSC करवाने की जाएगे ठीक है और यहां पर एक स्टेटमेंट दोस्तों मुखेता यह लिखा गया आप पर सकते हैं कि सभी परिक्षा है जिसमें अधिनस्तर सेवा चेहन आयोग ने आविदन लिये थे उनमें लोग सेवा आयोग की परिदी में जाने के बाद पुनह विद्यप्ती प् पैटर्न क्या रहेगा वह अब तक कुछ नहीं कहा जासता है लेकिन जहां तक संभावना है युके ट्रप्लसी के पैटर्न पर ही युके प्यस्सी भी आपके एक्जामनेशन के रवाएगा सिंगल डे एक्जाम जो आपका 100 नंबर का पैटर्न है लेकिन इसके बारे में जै जैसे कि सरकार में दिन नहीं लिया और अभी फैसला हो जाए तो मुझे लगता है कि ये भरती पर के लिए थोड़ा सा लंबी खिश जाएंगी बाकि जैसे ही आयोग के दोरा अपनी नियमाओलिया बनाई जाएंगी या आयोग इस बारे में क्या कहता है उन सभी चीजों को एडवांस कलेंडर भी जारी कर दिया जाए ताकि भरतियों में परिक्षा की सुचिता वो गरिमा को बनाई रखा जा सके ठीक है और यहाँ पर इसके अलावा दोस्तों एक और नियूज में आपको बताता हूँ कि धांदलियों के सक में रद की गई आयोग की पांच परिक् हैं अभी इस वामने में हो सकता है कि संसोधन हो जाए या जिन लोग ने पहले से फार्म भरे हुए उन्हीं को मौका दिया जाए लेकिन अगर दुवारा से फार्म निकाले जाते हैं तो जो नहीं अभ्यरती हैं उनको भी इसमें मौका मिलेगा ठीक है और जो पांच भरती हैं इसके अलाओ दुस्तों एक और अपडेट यहां पर है कि चार पर पहले ही जाच चल रही है जिसमें आयोक की जो सची वाले सुरक्षा करमी वाली भरती है कनिस सायक वाली भरती जो जूडिसेल वाली थी वंद्रोगा भरती है और जो आपका वीडियो पीडियो साहीद एक्जाम पेपर है वो ठीक है बाकि ये दुबारा फॉर्म भरने वाला लोजिक अभी दोस्तों सम जारी में रहें जल्दे ही यूग के बेश सी अपना भरती केलेंडर भी जारी कर ले जारी करने के लिए रजी सरकार हर संबौँक कदर मूठाएगी राजी सरकारन इन भरति雏 वालोग से बहार आयोक से कराने का निर्न ही लिया है आयोक को जल्दे ही बरती परिक्षाओं के लिए कलेंडर जारी कर इस भरती परिक्षाओं को दुबारा से सुरूख करा दिया जाएगा यह जब STF के आपके जांस रिपोर्ट आ जाएगी उसके बाद में ही क्लियर हो पाएगा ठीक है बाकि दुबारा फॉर्म बरने पर आपको फीस नहीं देनी होगी तो यही दोस्तों आपकी अपडेट है फाइनली कि UKCC के सारे एक्जाम आपके UKPSC करवाएगा और ऐसे एक्जाम जिसमें अभी तक कुछ भी प्रकिरिया प्रारंब नहीं हुई है उनको पुनर विग्यप्ति किया जाएगा उनकी पुनर विग्यप्ति निकाली जाएगी और दुबारा से उसमें फॉर्म बढ़ने का मौका दिया जाएगा लिए गए दोस्तों तो हमारे लिए जो इंपोर्टेंट निल नहीं थे हो वैंने आपको बता दिये हैं कि ये सारी चीज़े हैं जो कि UKCCC से हटा कर UKPSC को दे गई है और UKPSC यानि कि उत्राकरन राज जो लोग से वायों कि नेमावली में भी आप संसुदन होगा अभी तक वह सिर्फ ग्रूप B लेवल के एक्जामनेशन कराता था अब वो ग्रूप C लेवल के भी दोस्तों एक्जामनेशन करवाने वाला है ठीक है और इस सारे समवर्गों के अंतरगत उसके द्वारा भरती का विजन किया जाएगा इसकी भरती परिक्षाओं की जो अपडेट है बाकी आगे इस मामले में क्या होगा अभी कुछ भी नहीं कह सकते हैं लेकिन आप लोग अपनी भरत समय लग सकता है अभी कब क्या होगा कैसे होगा कोई भी नहीं कह सकता है ये सिर्फ अनुमानिक चीजह हैं कि UK SSC से हटा कर सारी प्रिक्षियां UKPSC को दे दी गए हैं रहे हैं और भरतियों की तैयारी करते रहे हैं क्योंकि एक्जाम्स तो आपके कभी ना कभी होंगे फॉर्म आये हैं तो एक्जाम्स पी होंगे इसलिए आप लोग अपनी तैयारी करते रहे हैं ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं यह चीज़ें हाला कि जो महनती चात्र होते हैं जो अब भेरती बहुत तीन या चार साल या पांस साल से महनत कर रहे हैं, उनके लिए थोड़ा सा एक डिसपॉंटिर करने वाली चीज़े हैं, लेकिन फिर भी आप लोग अपनी तैयारी करते रहे हैं, अपना मोटो जो आपका लक्ष है कि आपको जॉब राप्त करनी है तो आप उस पर लगे रहे हैं, बाग कि आपको जॉब जरूर भी लेगी, आप मेहनत करते रहें, थैंक्यू, थैंक्स वर राचिन वीडियो, स्यू नेक्स नम धन्यवाद,